महाभारत युद्ध में श्री कृष्ण के बड़े भाई बलराम ने क्यों नहीं लिया भाग? महाभारत युद्ध में भगवान श्री कृष्ण ने पांडवों का पक्ष लिया। वहीं उन्होंने दुर्योधन को अपनी पूरी सेना देकर कौरवों की भी मदद की। हालांकि उनके बड़े भाई बलराम ने इस महायुद्ध में कोई भूमिका नहीं निभाई। न उन्होंने कौरवों का पक्ष लिया और न ही पांडवों का। दी भी और एक पक्ष भी चुन लिया, मगर उनके बड़े भाई बलराम ने इस महायुद्ध में कोई भूमिका नहीं निभाई। न उन्होंने कौरवों का पक्ष लिया और न ही पांडवों का। अब बहुत से लोगों के मन में यह प्रश्न उठता है कि जब श्री कृष्ण युद्ध में शामिल हुए तो उनके भाई बलराम ने क्यों भाग नहीं लिया? क्या उनकी कोई मजबूरी थी या कोई और वजह थी? इस सवाल के भी जवाब ग्रंथ में है। श्री कृष्ण बलराम के बारे में धर्मशास्त्रों का अध्ययन करेंगे तो पाएंगे कि दोनों एक ही थे। उनके शरीर अलग थे, अवतार अलग लिया था, किंतु वे कभी एक दूजे के विपरीत नहीं गए। जब श्री कृष्ण से मिलने के बाद दुर्योधन बलराम के पास पहुंचा तो उन्होंने सिर्फ यह कहा, मेरा आशीर्वाद सदैव तुम भाइयों के साथ है। पांडव भी तुम्हारे भाई ही हैं। युद्ध समाधान नहीं हो सकता। जैसे मुझे तुम प्रिय हो वैसे ही पांडव भी हैं। बलराम जी ने पांडवों से भी ऐसा कहा, मैं चाहता हूं तुम भाइयों कौरव पांडवों में मेल हो जाए। कान्हा से भी मैंने कहा था कि हमें युद्ध में नहीं पड़ना चाहिए। अब जब युद्ध होने वाला है और कान्हा जिस तरफ हैं, मैं उनके विपक्ष में नहीं जा सकता। वैसे भी दुर्योधन और भीमसेन दोनों मेरे शिष्य हैं। मैंने दुर्योधन को भी यही कहा कि दोनों पर मेरा स्नेह है। मुझे कुरुवंशियों को आपस में लड़ते देखकर अच्छा नहीं लगता। अत मैं तीर्थ यात्रा पर जा रहा हूं।